पुलिस ने दो महिला पत्रकारों को लिया हिरासत में, जिसके बाद Editors Guild ने की रिहाई की मांग। नमस्कार, मैं मोनाली पांडे और आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। जी हां, दो पत्रकारों के खिलाफ पुलिस ने मामला दर्ज करने के बाद उन्हें हिरासत में ले लिया गया है। पहला समृद्धि सकुनिया और दूसरा Swarna Jha. जी हां, ये दोनों ऐसे पत्रकार हैं जो त्रिपुरा में हालिया में हो रहे हिंसा को कवर करने के लिए गए हैं। वर्तमान में इन दोनों पत्रकारों को एक ट्वीट को लेकर गिरफ्तार कर लिया गया है। तो आइए जानते हैं आगे की इस वीडियो में इस मामले से जुड़ी कुछ खास बातों को। समृद्धि सकुनिया ने ट्वीट किया कि उन्हें असम के करीमगंज के नीलम बाजार पुलिस स्टेशन में हिरासत में ले लिया गया। उन्होंने कहा कि गोमती जिले के एसपी के आदेश पर उन्हें हिरासत में लिया गया है। TripuraPolice ने कहा कि समृद्धि सकुनिया के ट्वीट के आधार पर केस दर्ज किया गया है। ट्वीट में एक निजी घर के प्रार्थना कक्ष को अज्जली हालात में दिखाया गया है। इसमें कुरान को जलाने का भी दावा किया गया है। पुलिस के मुताबिक उन्हें धार्मिक दस्तावेज जलाने का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। पत्रकारों को पूछताछ के लिए अगरतला आने के लिए कहा गया था। राज्य छोड़ने के बाद उन्हें हिरासत में लिया गया था। आज सुबह पत्रकारों ने कहा कि पुलिस ने उनसे मुलाकात की और उन्हें डराने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि उन्हें होटल छोड़कर अगरतला नहीं जाने दिया गया। सूत्रों ने कहा कि पुलिस की एक टीम ने पत्रकारों को नोटिस दिया और उन्हें 21 नवंबर को पूछताछ के लिए पेश होने के लिए कहा। सूत्रों ने यह भी कहा कि उनसे फर्जी समाचार प्रसार मामले में पूछताछ की जा सकती है। एक आधिकारिक बयान में एचडब्ल्यू न्यूज नेटवर्क ने कहा कि पुलिस ने उन्हें बयान दर्ज कराने के लिए एक सप्ताह का समय दिया। इसके बावजूद भी उन्हें हिरासत में ले लिया गया। यह TripuraPolice का प्रेस के प्रति सरासर उत्पीड़न भरा और प्रेस को टारगेट करने वाला रवैया है। Editors guild of india ने पत्रकारों को हिरासत में लिए जाने की निंदा करते हुए ट्वीट किया कि पत्रकारों की तत्काल रिहाई होनी चाहिए और उनके यात्रा करने की स्वतंत्रता की बहाली होनी चाहिए। पिछले हफ्ते सोशल मीडिया पर ट्वीट कर आरोप लगाया गया था कि विश्व हिंदू परिषद द्वारा एक रैली के दौरान त्रिपुरा में एक मस्जिद में तोड़फोड़ की गई। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इस बात का कड़ा खंडन करते हुए कहा कि रिपोर्ट फर्जी और तथ्यों की पूरी तरह से गलत बयानी है। मंत्रालय ने कहा कि काकराबन के दरगाह बाजार इलाके की मस्जिद को कोई नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन फर्जी खबरों के बाद महाराष्ट्र में विरोध और हिंसा की खबरें आई हैं। TripuraPolice ने Facebook, Twitter और यूट्यूब से उन 100 से अधिक खातों को ब्यौरा देने को कहा जिनके पोस्ट को कथित तौर पर साझा किया गया था। TripuraPolice ने पोस्ट पर कार्यवाही करते हुए 71 लोगों के खिलाफ 5 मामले दर्ज किए हैं, जिनमें सुप्रीम कोर्ट के वकील, एक्टिविस्ट और धार्मिक प्रचारक भी शामिल हैं।
जैसा कि आप सब वर्तमान में अपनी नज़रों से साफ-साफ देख पा रहे हैं कि कैसे झूठी पत्रकारिता को सराहा जा रहा है और सच्ची पत्रकारों के सिर्फ एक ट्वीट को पकड़कर उनके खिलाफ मामला दर्ज कर दिया जा रहा है। हालांकि हाल ही में हुए इस मामले में कितना सच है और कितना झूठ, इसके लिए करते रहिए थोड़ा इंतजार। जैसे ही इस मामले से जुड़ी कोई खबर हमारे सामने आती है उसको लेकर हम आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।